नमस्कार दोस्तों, बीसी यानी Bollywood chaloge में आपका स्वागत है। आज हम बॉलीवुड के उन स्टारों के बारे में बात करने जा रहे हैं कि जिनकी सिर्फ एक गलती की वजह से उनका पूरा कैरियर बर्बाद हो गया। जी हाँ दोस्तों, देखा जाए इस सूची में सबसे पहला नाम आता है शाइनी आहूजा का। जी हाँ, शाइनी आहूजा देखा जाए जब इन्होंने अपने कैरियर की शुरुआत की थी, गैंगस्टर और भूल भुलैया जैसी सुपर डुपर हिट Movie दी थी, लेकिन इसी दौरान सन 2009 में उनसे बहुत बड़ी गलती हो गई। उन पर लग गया 19 साल की नौकरानी पर रेप करने का आरोप, जिसके चलते उनको सात साल के लिए जेल हो गई। इसके बाद वे बड़े पर्दे पे वापसी नहीं कर पाए और वे असफल साबित हो गए दोस्तों। और इसी कड़ी में एक नाम और आता है, जो नाम है विवेक ओबराय का। जी हाँ दोस्तों, देखा जाए विवेक ओबराय अपने शुरुआती कैरियर की पीक में थे और वे एक से एक बढ़कर सुपरहिट Movie दे रहे थे, लेकिन इसी बीच देखा जाए तो सलमान खान और ऐश्वर्या राय का ब्रेकअप हो चुका था और इसके बाद विवेक ओबराय और ऐश्वर्या राय की अफेयर की खबरें सामने आ रही थी, जिसके चलते सलमान खान ने विवेक ओबराय को फ़ोन में काफ़ी बातें सुनाई, जिसके बाद विवेक ओबराय ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके सारी बातों को बताया। लेकिन इसके बाद सलमान खान पे कोई फ़र्क नहीं पड़ा, लेकिन विवेक ओबराय का जो कैरियर था वो दोस्तों ख़त्म हो गया और विवेक ओबराय आज तक वैसी वापसी नहीं कर पाए। और इसी लिस्ट में एक और नाम आता है, वो नाम है बॉलीवुड एक्ट्रेस ममता कुलकर्णी का, जिन्होंने अपने शुरुआती कैरियर में शाहरुख खान से लेकर के सलमान खान तक बॉक्स ऑफिस Collection में ताबड़तोड़ कमाई करी थी उनकी मूवियों में, लेकिन इसी दौरान उनका नाम अंडरवर्ल्ड से जुड़ गया, जिसके चलते उनका पूरा कैरियर बर्बाद हो गया और आज तक वे बड़े पर्दे पे वापसी नहीं कर पाए। जी हाँ दोस्तों दोस्तों आपको kaisi lagi हमारी video comment में हमें ज़रूर बताइए। हम आपके लिए ऐसी video बनाते रहेंगे। मिलते हैं अगली video में, तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय।